डीडवाना ग्राम जैसलान में श्री कृष्णा गौशाला के लिए चल रही कथा के तीसरे दिन कथा व्यास पम रामपाल शर्मा शास्त्री ने बताया कि परब्रह्म परमात्मा ही अपने तीन स्वरूपों में सृष्टि रचना, पालन वलय अपने ही तीन प्रकार ब्रह्मा, विष्णु और महेश के रूप में करते हैं। भगवान जब धरती पर अवतार लेते हैं तो उनके लिए तीनों लोकों में पाने को कुछ भी नहीं होता, फिर भी वे व्यवहार में सारे लौकिक शुभ कर्म करते हैं ताकि आमजन उनका अनुसरण कर सके। कर्म का फल तो सबको भोगना ही पड़ता है। परब्रह्म परमात्मा रामजी के पिता दशरथ को भी अपने किए को भोगना पड़ा था। स्वयंभुव मनु तथा उनकी तीनों बेटियों के वंश का वर्णन, दक्ष शिव चरित, दक्ष यज्ञ में सती का प्राणोत्सर्ग, शिव पार्वती विवाह, तारकासुर उद्धार आदि प्रसंगों को अध्यात्म व लौकिक बातों से जोड़कर बताया गया। साथ ही ध्रुव चरित का वर्णन किया गया। कथा के दौरान हरदेवा राम थोरी जैसलान के द्वारा दो बीघा जमीन श्री कृष्णा गौशाला जैसलान के वास्ते दान दी गई, साथ ही ग्यारह हजार राशि भी परिदान की गई। कथा के बाद आरती व प्रसाद वितरण किया गया।